नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। सो CPEC यानी कि चाइना pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर एक बार फिर से सुर्खियों में आ चुका है और इस बार इंटरेस्टिंग चीज क्या हुई है कि pakistan की एक संसदीय समिति है जिसने CPEC की काफी आलोचना करी है। नॉर्मली अभी तक हमने क्या देखा था कि चाइना CPEC को लेकर थोड़ा चिंतित था कि हमने इतना बड़ा निवेश कर दिया है कि क्या हमें इस इतने बड़े निवेश के ऊपर कोई रिटर्न मिलने वाली है, नहीं मिलने वाली है। अक्सर चाइना ऐसे कंसर्न्स को शो करता था कि हमने pakistan को लोन दिया, pakistan लोन देने से जो है चूक रहा है वगैरह वगैरह। लेकिन अब पहली बार यह हुआ है कि pakistan की ही Parliamentary Committee के द्वारा यह कहा गया है कि CPEC उनके हित में काम नहीं कर रहा है। जानेंगे इस पूरी डिटेल के बारे में कि एग्जैक्टली इस Parliamentary Committee ने क्या-क्या ऑब्जर्वेशंस करी हैं एंड ऑल्सो बात करेंगे कि पिछले पांच छह महीनों से जो CPEC का एक ट्रेंड चलता आ रहा है वो क्या-क्या रोड ब्लॉक्स हैं जो कि CPEC ने यहां पर फेस किए हैं। Right, so as you can see over here, जनवरी 2021 की यह खबर है, एशिया निकेई ने कवर किया, China Pakistan fall out over belt and road frameworks. यहां पर क्या हुआ था कि इनकी आपस में थोड़ी सी भिड़ंत हुई, थोड़ी सी इस, इस तरीके को लेकर, इस पूरे के पूरे फ्रेमवर्क को लेकर थोड़ी सी एक डिसएग्रीमेंट सामने आया कि चाइना का कहना कुछ और था, pakistan का कहना कुछ और था। और ये चीज आगे बढ़ते बढ़ाते फरवरी में चली गई, Chinese power loans fuelling a debt trap in Pakistan, कि जो भी यहां पे लोन्स चाइना दे रहा था pakistan को, उसके चलते ये डर लग रहा था कि शायद pakistan भी आगे जाके चाइना की डेट ट्रैप की डिप्लोमेसी में फंस सकता है। Again the story continues, April 2021 की यह खबर है, pakistan के highway projects stalled due to non release of funds. Again China ने यह शो किया कि शायद हम उतना ज्यादा कॉन्फिडेंट नहीं है pakistan के CPEC को लेकर और इसीलिए फंड्स को रिलीज नहीं कर सकते हैं, जिसके चलते ये वाले जो हाईवे प्रोजेक्ट्स थे ये रुक गए थे। इसके बाद क्या होता है, मई की खबर आपके सामने और हमने इस चीज को लेकर वीडियो भी बनाई थी, नाइन्थ मई की ये बात है। China refuses to clear a six billion dollar loan for CPEC, जिसमें कि pakistan ने लोन मांगा था चाइना से कि हमें छह बिलियन डॉलर का लोन चाहिए, लेकिन चाइना ने साफ-साफ मना कर दिया। और चाइना ने रीजन भी यहां पे दिया था कि हमें pakistan में उतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि ये इस लोन को रीपे कर पाएंगे, इसीलिए हम इसको लोन देने से इनकार कर रहे हैं। ये बड़ी बात क्यों थी? क्योंकि चाइना और pakistan के आज दिन तक जो इतने अच्छे संबंध बने हुए हैं उसमें पहली बार चाइना ने अपने दोस्त pakistan को लोन देने से इनकार किया था। नाउ इसी चीज में क्या हुआ है कि फिर अगर आप फर्दर देखते हैं, थर्टीएथ मई की बात है, Pakistan economic crisis intensifies as China refuses to provide a debt relief. ये वाली प्रॉब्लम सामने आती है मई थर्टीएथ को। अगेन चाइना ने फिर से मना कर दिया कि हम आपको डेट रिलीफ नहीं दे सकते हैं। नाउ जो लेटेस्ट डेवलपमेंट सामने आई है और ये एक नई चीज है कि pakistan की Parliamentary Committee ने, जो कि CPEC के ऊपर इनकी Parliamentary Committee है, उन्होंने यहां पर यह कहा है कि जो भी हम स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बना रहे हैं CPEC के चलते, वो यहाँ पर बेकार हो जाएंगे अगर वहां पर इंडस्ट्रीज को टाइमली इंस्टॉल नहीं किया गया। लेकिन दोस्तों ये वाली जो इनकी ऑब्जर्वेशन है ये केवल एक ऑब्जर्वेशन है जो कि हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। अगर आप इस पूरी रिपोर्ट को देखते हैं तो इसमें कई सारी और ऑब्जर्वेशंस भी करी गई हैं। ये रिपोर्ट पेश करने वाला एएनआई न्यूज है जिसने इस खबर को पेश किया 3 जून को। तो आइए जानते हैं एग्जैक्टली यहां पर क्या कहा गया है। सबसे पहले तो जो थर्टी सेवंथ मीटिंग हुई Parliamentary Committee on CPEC की, it was held under the chairmanship of member of National Assembly जिनका नाम है शेर आफ्ताब अली। इन्होंने सबसे पहले ये कहा कि जो हमारे एस ई जेड्स हैं, जैसे भारत में होते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स, वैसे ही चाइना और pakistan में भी स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाए जाते हैं अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए। इन्होंने यहां पर यह कहा कि कई सारे यहां पर मुद्दे हैं जो कि एस ई जेड्स को लेकर अभी तक सुलझाए नहीं गए हैं। इसमें खास करके sale and cancellation of plots in the S E Zs, ये सब चीजें अभी तक रिजॉल्व नहीं हुई हैं। क्योंकि ये चीजें अभी तक रिजॉल्व नहीं हुई हैं, इसीलिए अभी तक एस ई जेड्स के अंदर जो आपके उद्योग स्थापित होने चाहिए थे वो नहीं करे गए हैं। नाउ इसके चलते प्रॉब्लम क्या हो रही है, उन्होंने ये कहा है कि इवन दो हम लोग एस ई जेड्स को बना तो रहे हैं CPEC के चलते, लेकिन उन एस ई जेड्स को बनाए जाने का कोई फायदा नहीं है, because जब तक वहां पे इंडस्ट्रीज इंस्टॉल नहीं करी जाएंगी तो वो एस ई जेड्स कुछ नहीं काम कर पाएंगे। ये पहली प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम जो कि इसी के साथ जुड़ी हुई दिक्कत है वो pakistan के ही इंटरनल इश्यूज हैं। pakistan के जो इंटरनल इश्यूज हैं वो इस हद तक बढ़ चुके हैं कि pakistan को ये नहीं मालूम कि शायद कोई ऐसा ग्रुप सामने खड़ा हो जाए जिसके चलते कुछ Security की दिक्कत हमारे एस ई जेड्स को देखने में मिल जाए। आपने देखा भी होगा, आज से लगभग एक डेढ़ महीना पहले की बात है, pakistan की जो आंतरिक स्थिति थी वहां पर काफी ज्यादा इंस्टेबिलिटी देखने को मिल रही थी। अलग-अलग तरह के पावर सेंटर्स खड़े हो रहे हैं, तो एस ई जेड जैसी चीजों को भी यहां पर बड़ी परेशानियां देखने को मिल रही हैं। They are facing the issues in terms of security. और Parliamentary Committee ने साथ में यह भी कहा है कि वो Security जो है वो आगे जाकर कई सारे बिजनेसेस को, कई सारे व्यापारों को और व्यापारियों को काफी खराब तरीके से अफेक्ट कर रही है। रिपोर्ट ने सेकंड ऑब्जर्वेशन में यह भी कहा कि pakistan असल में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने में काफी पीछे रह रहा है। इसमें उन्होंने एक उदाहरण दिया। अब देखिए, pakistan का जो सबसे लंबा रेलवे प्रोजेक्ट है उसको कहा जाता है मेन लाइन 1, और ये स्टार्ट होता है पेशावर से और ये जाता है कराची तक। ये एक ऐसा रेलवे प्रोजेक्ट है जो कि ऑलमोस्ट pakistan की सारी की सारी टेरिटरी को कवर कर रहा है। इसमें Parliamentary Committee ने कहा कि अगर हम इसमें इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन को 8 या 10 साल के बाद लगाएंगे तब तक तो वो वाली टेक्नोलॉजी ऑब्सोलीट हो चुकी होगी और उसको लगाने का कोई मतलब नहीं होगा। तो इन्होंने कहा we need to move towards its adoption right now and upgrade in existing infrastructure of project to the electric traction. यानी कि अगर हम इस चीज को आगे जाके लगाते हैं तो कोई फायदा नहीं है, because उस टाइम तक कोई और नई टेक्नोलॉजी सामने आ जाएगी, तो हमें इस चीज की अडॉप्शन करनी आज ही इंपॉर्टेंट है। अब यहां तक तो ऑब्जर्वेशंस फिर भी ठीक है, समझ आता है कि कुछ ऑब्जेक्टिव और कुछ रैशनल ऑब्जर्वेशंस करी गई हैं। लेकिन अगर आप देखेंगे ऑब्जर्वेशन जब हम आगे देखते हैं इसी रिपोर्ट में, Pakistan की Parliamentary Committee ने साफ-साफ ये बोल दिया है कि जितना बड़ा हाइप क्रिएट किया गया था पाकिस्तानी गवर्नमेंट के द्वारा CPEC के इर्द गिर्द ये कहते हुए कि ये pakistan की सारी की सारी समस्याओं का समाधान कर देगा, वो वाली अब हाइप खत्म होती जा रही है। It is rapidly losing its steam. यहां पर इन्होंने साफ-साफ ये कह दिया है कि लोकल बिजनेसमैन जो हैं, जो वहां पे लोकल व्यापारी हैं, वो इस चीज को लेकर काफी चिंतित हैं कि चाइना के जो निवेशक हैं वो वहां पर आकर उनकी लोकल डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को भी उनसे छीन रहे हैं, वो वहां पर आके उनकी, उनकी डोमेस्टिक मार्केट को भी उनसे छीन रहे हैं। और ये problem I am very very sure आप इस चीज को देखते होंगे कि चाइना केवल pakistan में नहीं, दुनिया भर में जाके चाइना की स्ट्रैटेजी यही रहती है। और pakistan में सेम प्रॉब्लम अब उनके जो डोमेस्टिक प्लेयर्स हैं उनको देखने को मिल रही है, क्योंकि इसके चलते जो पाकिस्तानी प्लेयर्स हैं और उनके जो इंटरेस्ट हैं इनकी सुरक्षा वहां पर नहीं हो रही है। So first important thing over here जो कि पाकिस्तानी Parliamentary Committee ने कही है कि डोमेस्टिक प्लेयर्स के जो इंटरेस्ट हैं उनको प्रोटेक्ट नहीं किया जा रहा है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग जो कि इनके द्वारा कही गई है वो ये है कि अगर हम किसी भी एक प्रोजेक्ट को मापना चाहते हैं, कि अगर हम किसी भी एक प्रोजेक्ट का आंकलन करना चाहते हैं कि भाई ये क्या, क्या ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल रहा या नहीं रहा, तो उसको मापने का सिंपल तरीका ये है कि क्या उसने उस पर्टिकुलर जगह पे जाके एम्प्लॉयमेंट को जनरेट किया या नहीं किया, क्या वो प्रोजेक्ट जॉब्स क्रिएट करने में सफल रहा था नहीं रहा था। तो Parliamentary Committee ने साफ-साफ ये बोल दिया है the CPEC has been a visible failure on this count, कि यहां पर हमें साफ-साफ नजर आ रहा है कि CPEC इस पर्टिकुलर संदर्भ में एक बहुत ही बड़ा फेल प्रोजेक्ट माना जा रहा है। Now this is something interesting, क्योंकि अभी तक ये चीजें चाइना के द्वारा कही जा रही थी कि हम थोड़ा चिंतित हैं, लेकिन अब पहली बार pakistan के द्वारा यह कहा गया है कि हम भी CPEC को लेकर चिंतित हैं, और इस बार pakistan की Parliamentary Committee ने इस चीज को सामने पेश किया है। लेक्चर को खत्म करने से पहले दो सवाल हैं जो आपसे पूछना चाहता हूं मैं, and you can tell the answer in the comment section कि क्या आपको लगता है कि चाइना का जो फ्लैगशिप CPEC प्रोजेक्ट है बीआरआई के अंडर, क्या वो फेल कर सकता है? ध्यान रखिए इसमें लगभग चाइना अभी तक 50 बिलियन डॉलर से भी अधिक निवेश कर चुका है। दूसरी चीज, क्या आपको यह लगता है कि आगे जाके pakistan शायद चाइना की डेट ट्रैप डिप्लोमेसी में फॉल कर सकता है? This will be something very very huge because China और pakistan ऑल वेदर फ्रेंड्स हैं और चाइना ने हमेशा ही pakistan के इंटरेस्ट को बचाने की कोशिश करी है। अगर ये हो जाता है this will be a very very big development in the China's BRI project. Video को यहीं पर समाप्त करता हूं दोस्तों। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा इंडियन ज्योग्राफी का कोर्स ऑलरेडी शुरू हो चुका है। अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है आप एनरोल कर सकते हैं। सेकेंड जून को ही क्लासेस शुरू हो चुकी थी। क्लासेस रोजाना शाम को छह बजे होती हैं। अभी भी आपने बहुत क्लासेस मिस नहीं करी हैं। You can still go and join this course using my code ANIUPSC। और इसमें आपको Unacademy की Subscription अगर आप परचेज करते हैं तो आपको एंटायर कोर्स मिलता है, जिसमें कि आपको यूट्यूब के टॉप एजुकेटर्स मिलते हैं, दिल्ली की राजेंद्र नगर की फैकल्टी मिलती है, इसके बाद आपको एक्स ब्यूरोक्रेट्स भी मिलते हैं जो कि आपकी जर्नी में आपके साथ रहते हैं। कोर्स की कॉस्ट की बात करें तो दोस्तों कोर्स की कॉस्ट आती है 44,550 रुपीस और ये एंटायर UPSC कोर्स के लिए है, केवल ज्योग्राफी कोर्स के लिए नहीं है। इसमें भी अगर आप लोग मेरा कोड यूज करते हैं you are getting the maximum possible discount, जो कि इवेंचुअली आपको पड़ जाता है 120 रुपीस पर डे, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही कम अमाउंट है अगर आपको अपने UPSC के सपने को साकार करना है। इसके बाद अगर आप देखें Unacademy आपके लिए कुछ फ्री इनिशिएटिव्स लेकर आया है। थर्टींथ जून को ये टेस्ट होने वाला है सिविल सर्विसेज Championship. अगर आप लोग इसमें टॉप 50 में रैंक लाते हैं तो आपको कई सारे अवार्ड्स यहाँ मिल सकते हैं। एंड ऑब्वियसली कॉम्बैट तो हमारा चल ही रहा है जो कि हर रविवार होता है। इसमें भी जो टॉप 500 रैंकर्स होंगे उनको भी Unacademy के द्वारा यहाँ पे scholarships प्रोवाइड करवाई जाती हैं। इसी नोट पे आपसे लेता हूँ विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.